हेलो फ्रेंड्स, Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा लेक्चर 49, जिसमें हम पढ़ेंगे फाइनलाइज मेथड के बारे में। फाइनलाइज मेथड से पहले जो लेक्चर 48 आपने देखा होगा वो गार्बेज कलेक्शन के ऊपर था। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस लेक्चर के पहले आप उस लेक्चर को जरूर देखिए, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं लिंकिंग है इस चैप्टर की। तो आइए हम समझते हैं आज फाइनलाइज मेथड को, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक बातें करें, एक जमीन तैयार करें जिससे कि हमें फाइनलाइज मेथड की यूटिलिटी भी समझ में आए। तो हम जानते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को Java में बनाते हैं तो न्यू कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं, और जब हम न्यू लिखकर किसी ऑब्जेक्ट को बनाते हैं तो डायनेमिकली वो ऑब्जेक्ट को मेमोरी मिलती है और उसके लिए कंस्ट्रक्टर कॉल होता है। आपको याद होगा कंस्ट्रक्टर क्या काम करता है। कंस्ट्रक्टर मेंबर्स को इनिशियलाइज करने का काम करता है। अब इस बात को बेहतर तरीके से समझने के लिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि मैं एक क्लास बनाता हूं जिसका नाम मैं रखता हूं ऑफिस असिस्टेंट, ओ ए कर देता हूं शॉर्ट में। मैंने एक क्लास बनाई ऑफिस असिस्टेंट नाम की। इस क्लास के अंदर मैं बहुत सारे फंक्शंस बनाऊंगा, वेरिएबल्स बनाऊंगा। तो जब कभी मैं न्यू लिखकर ऑफिस असिस्टेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, कैसे बनाऊंगा? इस तरीके से, ठीक है। और इसका रेफरेंस रख लूंगा ऑफिस असिस्टेंट के रेफरेंस वेरिएबल में, जैसे कि मैंने रख लिया ओ, ठीक है। सो ओ क्या है? एक वेरिएबल जो रेफरेंस वेरिएबल है, जो किसको रेफर कर रहा है? एक ऑब्जेक्ट को। ऑब्जेक्ट कौन सा है? ऑफिस असिस्टेंट क्लास का ऑब्जेक्ट है। ऑफिस असिस्टेंट क्या काम करता है? मेरे कहने पर ऑफिस वर्क करता है मेरे लिए। तो इस क्लास के अंदर कुछ वेरिएबल्स होंगे, कुछ ऑब्जेक्ट रेफरेंसेस होंगे। तो इसके अंदर मान लीजिए एक वेरिएबल है जो रेफर करेगा किसी प्रिंटर को, ये एक वेरिएबल है जो किसी फाइल को रेफर करेगा, ये एक वेरिएबल है जो किसी डेटाबेस को रेफर करेगा। इसका मतलब मेरे पास ऑफिस असिस्टेंस के असिस्टेंट के ऑब्जेक्ट में कई सारे ऐसे वेरिएबल्स हैं जो एक्सटर्नल रिसोर्सेज को पॉइंट करेंगे। तो मैंने इस क्लास के अंदर एक बनाया होगा कंस्ट्रक्टर, राइट। ऑब्वियसली पब्लिक भी लिखा होगा मैंने पहले। तो यहां पर मैंने ये कंस्ट्रक्टर बनाया होगा। तो ये कंस्ट्रक्टर के चलने से क्या हुआ? चलने से ये हुआ कि ये वेरिएबल किसी प्रिंटर को पॉइंट करने लगा, यानी प्रिंटर को रिप्रेजेंट करने वाली फाइल को पॉइंट करने लगा। ये फाइल कोई हार्ड डिस्क में फाइल है उसको पॉइंट करने लगा। ये जो है ये किसी डेटाबेस को पॉइंट करने लगा, ठीक है। तो मेरा ये जो ऑब्जेक्ट है ये अपना काम करने के लिए एक्सटर्नल रिसोर्सेज पे डिपेंड करता है।
ये मेरा ऑब्जेक्ट ऑफिस असिस्टेंट का एक कंट्रोल पैनल की तरह है, कंट्रोलिंग मैकेनिज्म है इन सबको एक्सेस करने का। तो अब जब मुझे कभी प्रिंट करना है प्रिंटर पे, या मुझे फाइल में कुछ स्टोर करना है, या मुझे डेटाबेस में कुछ स्टोर करना है या रिट्रीव करना है, तो मैं ऑफिस असिस्टेंट के ऑब्जेक्ट की मदद से ये काम कर सकता हूँ। हो सकता है कई लोगों ने प्रोग्रामिंग कम करी हो तो ये एग्जाम्पल थोड़ा सा बड़ा लगे उनको, थोड़ा सा अलग लगे, लेकिन मैं इसलिए अभी कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू पे नहीं जा रहा हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अभी आप कोडिंग को बॉदर मत करिए, कोडिंग कैसे करेंगे ये मत सोचिए। आप सिर्फ ये देखिए कि एक ऑफिस असिस्टेंट नाम की क्लास है, उसमें कंस्ट्रक्टर है, ऑब्जेक्ट बना तो कंस्ट्रक्टर ने मेंबर वेरिएबल्स को इनिशियलाइज कर दिया। अब ये देखिए ना, ये ऑब्जेक्ट है अगर, तो ऑब्जेक्ट के अंदर ये तीनों वेरिएबल्स थे, इनके अंदर जब वैल्यू पहुंची होगी तभी तो ये किसी को पॉइंट कर रहे हैं ना, तभी तो ये रेफरेंस वेरिएबल्स किसी एक्सटर्नल रिसोर्स को पॉइंट कर रहे हैं। ये सब एक्सटर्नल रिसोर्स हैं। अब एक्सटर्नल रिसोर्स क्या है, तो कुछ भी हो सकते हैं, जैसे मैंने बोला ये प्रिंटर है, ठीक है, कैसे मत सोचिए, अभी आप उसमें मत उलझिए। ये कोई फाइल है, ठीक है, ये फाइल है, ये हो सकता है कोई डेटाबेस है, ठीक है, जैसे ओरेकल, माइस्क्यूएल, है ना। तो हमारा ये ऑफिस असिस्टेंट का ऑब्जेक्ट अब पॉइंट करने लगा है इन एक्सटर्नल रिसोर्सेज को, और क्योंकि पॉइंट कर रहा है तो ये ऑब्जेक्ट कैपेबल है इन रिसोर्सेज को यूज करने में। सोचिए, जरूरत पड़ने पर आपने इनका इस्तेमाल खूब किया, पर एक कोई फंक्शन आपने बनाया था, ठीक है, किसी दूसरी क्लास में, और उस क्लास के अंदर ये वाली लाइन लिखी हुई है। ये फंक्शन कोई दूसरी क्लास के अंदर कोई फंक्शन बनाया होगा आपने, और उस फंक्शन के अंदर आपने ये वाली लाइन लिखी हुई है। तो ये जो ओ वेरिएबल बनेगा ये इस फंक्शन के अंदर का लोकल वेरिएबल है। अगर ये फंक्शन खत्म हो जाएगा तो ये ओ खत्म हो जाएगा, मानते हैं इस बात को, और ओ खत्म हो जाएगा तो इस ऑब्जेक्ट को कोई भी रिफर नहीं कर रहा होगा, ये भी मानते हैं, क्योंकि डायनेमिकली ऑब्जेक्ट बनता है ना। तो ये वाली लाइन न्यू ओ ए वाली ये चली होगी तो ऑब्जेक्ट बना होगा, डायनेमिकली ऑब्जेक्ट बना होगा, ओ भी बना होगा, लेकिन जब ये फंक्शन का काम कंप्लीट हो जाएगा तो ओ की मेमोरी रिलीज हो जाएगी, क्योंकि ओ इसका लोकल वेरिएबल है। पर न्यू की मदद से जो ऑब्जेक्ट्स बनते हैं उनकी मेमोरी रिलीज नहीं होती। तो ये ऑब्जेक्ट की मेमोरी कैसे रिलीज होगी? तो इसी के लिए आपने पिछला वीडियो जरूर देखा होगा गार्बेज कलेक्टर का। तो Java में जेवीएम ऑटोमेटिकली गार्बेज कलेक्टर को कॉल करता है और जो गार्बेज ब्लॉक्स होते हैं उनको रिलीज करवाता है। अब गार्बेज ब्लॉक क्या है? जब ये फन फंक्शन कंप्लीट होगा ओ डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो ओ ए क्लास का ये ऑब्जेक्ट एक ऐसा ऑब्जेक्ट होगा जिसको कोई रिफर नहीं कर रहा है, किसी के भी पास इस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस नहीं है। तो ऐसा ऑब्जेक्ट जिसका रेफरेंस किसी के पास नहीं है वो गार्बेज ब्लॉक कहलाएगा। ऐसे गार्बेज ब्लॉक्स एलिजिबल हैं कि इनकी मेमोरी रिलीज हो सके। तो जब गार्बेज कलेक्टर चलेगा तो वो इस ऑब्जेक्ट की मेमोरी को कर देगा रिलीज। हम नहीं कह सकते कब चलेगा क्योंकि ये हमारे हाथ में नहीं होता है। जेवीएम डिसाइड करेगा कि उसे कब कॉल करना है, वो गार्बेज कलेक्टर को कॉल करेगा और वो चल जाएगा और इसकी मेमोरी रिलीज हो जाएगी। लेकिन आप एक बात बताइए, ठीक है, सी प्लस प्लस में डिलीट कीवर्ड की मदद से हमें ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज करवानी पड़ती थी एक्सप्लिसिटली। Java ने एक अच्छा काम किया कि हमें डिलीट नहीं लिखना पड़ता, Java खुद गार्बेज कलेक्शन कर लेती है। लेकिन अगर ये ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय हो जाए, इसकी मेमोरी रिलीज हो जाए, तो क्या होगा? ये जो अंदर के वेरिएबल्स हैं ना, मेंबर वेरिएबल्स ऑब्जेक्ट के अंदर के, ये भी तो रिलीज हो जाएंगे। और ये रिलीज हो जाएंगे तो ये प्रिंटर को पॉइंट कर रहे थे, फाइल को पॉइंट कर रहे थे, डेटाबेस को पॉइंट कर रहे थे, तो ये सब चीज़ें अब कैसे एक्सेस होंगी? क्योंकि मेमोरी में प्रिंटर को रिप्रेजेंट करने के लिए भी कोई मेमोरी ब्लॉक था, फाइल को रिप्रेजेंट करने के लिए भी कोई मेमोरी ब्लॉक था, डेटाबेस को रिप्रेजेंट करने के लिए भी कोई मेमोरी ब्लॉक था। तो ये तो हमारे प्रोग्राम में मेमोरी कंज्यूम करके बैठे हैं। यानी हमारे प्रोग्राम के पास जो मेमोरी होती है वो दो पार्ट में होती है, फ्री मेमोरी एरिया और कंज्यूम्ड मेमोरी एरिया। ठीक है ना, कंज्यूम्ड। तो आप सोचिए ज़रा कि ये मेमोरी जब मिली थी तो फ्री मेमोरी एरिया में से कंज्यूम्ड मेमोरी एरिया में आ गई थी, और जब ये ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय हो रहा है गार्बेज कलेक्टर के कारण, तो भी प्रिंटर के लिए जो मेमोरी थी, फाइल के लिए जो मेमोरी थी, डेटाबेस के लिए जो मेमोरी थी, वो रिलीज नहीं हो रही है, वो अभी भी कंज्यूम्ड में काउंट हो रही है, पर उनको कोई रिफर नहीं करेगा। ये प्रॉब्लम है ना, ये कनेक्शन को मुझे रिलीज करने की ज़रूरत है। अब ये कनेक्शन को कैसे रिलीज किया जाता है कि प्रॉपरली ये चीज़ें हार्ड डिस्क में चली जाएं, हाँ, जो राइटिंग परफॉर्म होनी थी हार्ड डिस्क में वो प्रॉपरली हो जाए, यानी इनको प्रॉपरली क्लोज करने की ज़रूरत है, प्रॉपरली क्लोज करने की। तो वो कोडिंग हम कहाँ लिखेंगे? तो हम क्या करते हैं, अपनी क्लास में एक खास फंक्शन बनाने के बारे में बात करते हैं, और हम ये कहते हैं कि जब भी हमारा ऑब्जेक्ट रिलीज होगा, कौन रिलीज करेगा? गार्बेज कलेक्टर। तो जब भी हमारा ऑब्जेक्ट रिलीज होगा उसके पहले प्लीज ये वाला फंक्शन चला देना हमारे ऑब्जेक्ट की अंतिम इच्छा के रूप में, जैसे कि सी प्लस प्लस में डिस्ट्रक्टर होता था।
ये फंक्शन कोई और नहीं, फाइनलाइज फंक्शन है। तो हमने अपनी क्लास में बनाया होगा फाइनलाइज नाम का फंक्शन। ये फंक्शन के अंदर की कोडिंग हमने करी है और इस कोडिंग में हमने क्या लिखा है? इस कोडिंग में हमने लिखा है प्रिंटर की मेमोरी कैसे रिलीज करनी है, फाइल की मेमोरी कैसे रिलीज करनी है, डेटाबेस की मेमोरी कैसे रिलीज करनी है। डेटाबेस की मेमोरी रिलीज करने से पहले हमें डेटाबेस कनेक्शन क्लोज करना होगा, फाइल का डेटा हमें हार्ड डिस्क में राइट करवाना पड़ेगा, है ना। इस तरह की चीज़ें हमें करवानी पड़ेंगी। यानी क्लोजिंग, क्लीन अप वाला जो काम है प्रॉपर तरीके से करने के लिए कोड हमने कहाँ लिख दिया? फाइनलाइज फंक्शन में। फाइनलाइज में जो कोड लिखा होगा वो डेफिनेटली ये जो मेंबर वेरिएबल्स है ना, कौन से, जो ऑब्जेक्ट के अंदर हैं, जो बेसिकली ये देखिए, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये अगर हैं तो ही मैं प्रिंटर, फाइल और डेटाबेस को एक्सेस करूंगा। अब फाइनलाइज फंक्शन क्योंकि इसी क्लास का मेंबर है तो ऑब्जेक्ट के मेंबर्स को एक्सेस कर लेगा और इसीलिए वो प्रॉपर तरीके से ये क्लोजिंग के ऑपरेशंस परफॉर्म कर लेगा। अब हम ये चाहते हैं कि हमारा ऑब्जेक्ट यानी OA का ऑब्जेक्ट ये वाला, जब ये ऑब्जेक्ट रिलीज हो उसके जस्ट पहले फाइनलाइज फंक्शन चल जाए, ताकि ये प्रिंटर, फाइल और डेटाबेस से रिलेटेड क्लोजिंग के ऑपरेशंस प्रॉपरली परफॉर्म हो जाए। ये हम चाहते हैं, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये प्रॉपरली क्लोज नहीं हो पाएंगे और कुछ काम अधूरा रह जाएगा। तो ये हम करना चाहते हैं। तो फाइनलाइज नाम का फंक्शन जो हमने बनाया है ये एक ऐसा खास फंक्शन है कि गार्बेज कलेक्टर जब हमारे ऑब्जेक्ट को रिलीज करने आएगा तो वो हमारे ऑब्जेक्ट को रिलीज करने से पहले हमारे ऑब्जेक्ट के लिए बने फाइनलाइज फंक्शन को कर देगा कॉल। यानी यदि आपने अपनी क्लास में फाइनलाइज फंक्शन बनाया है तो वो कॉल हो जाएगा ऑटोमेटिकली। यानी फाइनलाइज फंक्शन को हमें कॉल करने की जरूरत नहीं है, गार्बेज कलेक्टर खुद हमारे ऑब्जेक्ट के लिए फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करेगा। कब कॉल करेगा? जब गार्बेज कलेक्टर हमारे ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करने वाला है उसके जस्ट पहले। एक तरह से हमारे ऑब्जेक्ट के डिस्ट्रक्शन से पहले ऑब्जेक्ट की अंतिम इच्छा पूरी हो रही है। ऑब्जेक्ट तो डिस्ट्रॉय होने वाला है, ऑब्जेक्ट की मेमोरी तो रिलीज होने वाली है, लेकिन ये फाइनलाइज पहले चल जाएगा तो वो अंतिम काम जो ऑब्जेक्ट के लिए होना चाहिए वो हमने फाइनलाइज के अंदर कोड लिख दिया।
फाइनलाइज चल जाने से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो आपको समझ में आया होगा कि फाइनलाइज की क्या यूटिलिटी है। आइए कुछ थ्योरी और देखते हैं। तो when an object is no more required it must be removed from the memory so that the memory can be reused for other objects. बात हो रही है कि मेमोरी का रिलीज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ऑब्जेक्ट को अब कोई रिफर नहीं कर रहा है, उसका जो जरूरत थी वो पूरी हो चुकी है, तो उस ऑब्जेक्ट की मेमोरी हो जाए रिलीज। रिमूव करने के लिए यहाँ डिलीट कीवर्ड नहीं होता है। Java में गार्बेज कलेक्शन का कॉन्सेप्ट है जो पिछली वीडियो में कवर किया हुआ है, आप उसको जरूर देखें। तो गार्बेज कलेक्टर जेवीएम के द्वारा कॉल होगा और वो उन ब्लॉक्स को, उन ऑब्जेक्ट्स को जिनको कोई रेफर नहीं कर रहा है, उनको, उनकी मेमोरी को रिलीज करने का काम करेगा। पर ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज करने से पहले वो ऑब्जेक्ट के लिए जो फाइनलाइज फंक्शन बना है उसको कॉल कर देगा। अब सवाल ये उठता है कि अगर हमने ऑब्जेक्ट के लिए फाइनलाइज फंक्शन ही नहीं बनाया, हो सकता है ना आपने अपनी क्लास में फाइनलाइज फंक्शन नहीं बनाया हो, तो आपको एक बात याद दिला दूं कि Java में आप कोई भी क्लास बनाएंगे उस क्लास की पेरेंट क्लास कौन होती है? Object class. यस, Java में लैंग पैकेज के अंदर एक क्लास पहले से बनी है जिसका नाम है ऑब्जेक्ट विथ ओ कैपिटल। पहला ओ लेटर जो है वो कैपिटल होगा। तो ऑब्जेक्ट क्लास का भी नाम है। तो जब हमारी क्लास हमने बनाई ऑफिस असिस्टेंट, हमने तो इसकी कोई सुपर क्लास मेंशन नहीं करी है, बट बाय डिफॉल्ट हमारी क्लास की सुपर क्लास कौन है? Object class. अगर हमने अपनी क्लास की कोई सुपर क्लास बनाई होती, जैसे ऑफिस असिस्टेंट की कोई सुपर क्लास हमने बनाई होती, तो फिर ऑब्जेक्ट ऑफिस असिस्टेंट की डायरेक्ट सुपर क्लास नहीं होती, ठीक है, क्योंकि Java में किसी एक क्लास की एक ही पेरेंट क्लास हो सकती है, एक ही सुपर क्लास हो सकती है। तो भी मैं कहूंगा कि इस हायरार्की में सबसे ऊपर कौन होगी? ऑब्जेक्ट क्लास, क्योंकि आपने जो क्लास बनाई होगी ऑफिस असिस्टेंट, आप बोलते हो कि नहीं एक और क्लास है जिसकी ये चाइल्ड क्लास है, तो ठीक है, ऑब्जेक्ट जो होगा वो इसकी पेरेंट क्लास होगी, ठीक है। तो ऑफिस असिस्टेंट की इनडायरेक्ट पेरेंट क्लास तो हो गई ऑब्जेक्ट। यस, अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि ऑब्जेक्ट क्लास जो है इसके अंदर एक फंक्शन बना हुआ है फाइनलाइज। यस, ऑब्जेक्ट क्लास के अंदर एक फाइनलाइज नाम का फंक्शन बना हुआ है जिसके अंदर कोई कोडिंग नहीं है, मतलब वो चलेगा तो कुछ होगा नहीं, लेकिन एक फाइनलाइज नाम का फंक्शन बना हुआ है। अब आप जब क्लास बनाते हैं, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट की डिसेंडेंट क्लास है, ऑब्जेक्ट की या तो चाइल्ड क्लास है या ऑब्जेक्ट की चाइल्ड की चाइल्ड क्लास है, तो आप अपनी क्लास में चाहें तो इस ऑब्जेक्ट क्लास वाले फाइनलाइज फंक्शन को ओवरराइड कर सकते हैं।
और अगर आप नहीं बनाते हैं फाइनलाइज तो गार्बेज कलेक्टर आपके ऑब्जेक्ट के लिए जब फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करेगा तो कौन सा वाला फाइनलाइज फंक्शन कॉल हो जाएगा? वो जो ऑब्जेक्ट क्लास में बना होता है। ऐसे ही तो होता है, क्योंकि इनहेरिटेंस हो रहा है ना। तो अगर हमारी क्लास में फाइनलाइज फंक्शन नहीं मिलेगा तो वो ऑब्जेक्ट क्लास में जो फाइनलाइज फंक्शन होगा उसको चला देगा। तो ये आपको समझ में आया कि फाइनलाइज फंक्शन तो चलेगा, हमने बनाया होगा तो हमारा वाला चलेगा, नहीं बनाया होगा तो ऑब्जेक्ट क्लास वाला चलेगा, और ऑब्जेक्ट क्लास वाला चलेगा तो वो कोई काम नहीं करता है। तो Java में डिस्ट्रक्टर तो नहीं होते, लेकिन फाइनलाइज का जो मैकेनिज्म है वो बिल्कुल डिस्ट्रक्टर जैसा ही है। तो Java में डिलीट कीवर्ड भी नहीं होता, यहाँ पर गार्बेज कलेक्टर होता है, जेवीएम खुद इसको कॉल करता है। ऑब्जेक्ट क्लास के अंदर जो फाइनलाइज फंक्शन है वो कुछ इस फॉर्मेट का है, यानी वो प्रोटेक्टेड है, उसका फॉर्मेट, उसका जो मॉडिफायर है, उसका जो स्पेसिफायर है, एक्सेस स्पेसिफायर, एक्सेस मॉडिफायर भी बोलते हैं इसको, वो प्रोटेक्टेड है। रिटर्न टाइप वॉइड है, आर्ग्यूमेंट कुछ भी नहीं लेता है और ये थ्रोएबल टाइप की एक्सेप्शन जनरेट करता है। तो इस फंक्शन के अंदर कोई कोडिंग नहीं है ऑब्जेक्ट क्लास के रिस्पेक्ट में। आप इसे ओवरराइट करेंगे तो ध्यान रखिएगा, ओवरराइट करते वक्त आपको भी प्रोटेक्टेड लिखना पड़ेगा, वॉइड लिखना पड़ेगा और फंक्शन में कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं करने होंगे और इसके अंदर जो चाहे कोड लिख देंगे। तो garbage collector thread before sweeping out an abandoned object it calls finalize method of that object. यानी ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करने से पहले, ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज करने से पहले गार्बेज कलेक्टर फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करता है। हम अगर चाहें, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, नोट करिएगा, हम अगर चाहें तो फाइनलाइज फंक्शन को खुद भी कॉल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई वो हमारी क्लास का ही तो मेंबर है ना। तो अगर मैंने अपने क्लास के ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में फाइनलाइज फंक्शन को कॉल कर दिया तो क्या ये नहीं चलेगा? बिल्कुल चलेगा, ये एक नॉर्मल फंक्शन की तरह भी है, चलेगा और जो लिखा होगा वो काम भी होगा, लेकिन ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज नहीं होगी। गार्बेज कलेक्टर ही ऑब्जेक्ट की मेमोरी को रिलीज करता है, यानी फाइनलाइज चलने से ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज नहीं होती। ऑब्जेक्ट की मेमोरी अगर रिलीज हो रही है, गार्बेज कलेक्टर आपके ऑब्जेक्ट की मेमोरी को रिलीज कर रहा है, तो गार्बेज कलेक्टर ही आपके ऑब्जेक्ट के लिए फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करेगा और एक ही बार कॉल करता है। तो आपने अगर फाइनलाइज फंक्शन कॉल करना है तो आप कर सकते हो, दस बार भी कॉल कर सकते हो, पर उससे ऑब्जेक्ट की मेमोरी रिलीज नहीं होगी। जब गार्बेज कलेक्टर आपके ऑब्जेक्ट की मेमोरी को रिलीज करेगा तो उससे जस्ट पहले वो आपकी क्लास के फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करेगा ही करेगा, चाहे आपने पहले कॉल कर लिया हो तब भी। तो नॉर्मली हम कॉल नहीं करते हैं फाइनलाइज को, लेकिन हम करना चाहें तो कर सकते हैं।
तो finalize that means clean up operation which you have kept in the finalize method are executed before an object is destroyed. तो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय होगा उससे पहले फाइनलाइज के अंदर जो कोडिंग लिखी होगी जिसमें क्लीन अप का काम लिखा होगा वो रिलीज हो जाएगी। Garbage collector thread calls finalize method only once for an object, एक ही बार बस कॉल करता है। अच्छा, जो एक्सेप्शन फाइनलाइज के अंदर आते हैं गार्बेज कलेक्टर उनको इग्नोर करता है। अगर कोई एक्सेप्शन आ भी रही है तो गार्बेज कलेक्टर उसको इग्नोर करके और काम परफॉर्म कर देता है, यानी गार्बेज कलेक्टर रुकेगा नहीं कि फाइनलाइज में कोई एक्सेप्शन आ गई तो प्रोग्राम वहीं हॉल्ट हो जाए और गार्बेज कलेक्टर आपके ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय ना कर पाए, ऐसा नहीं होगा। वो इग्नोर कर देगा और आपके ऑब्जेक्ट को तो डिस्ट्रॉय करेगा ही करेगा। Finalize methods are not changed. जैसे सी प्लस प्लस में आपको याद होगा, अगर चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय होता है तो उसके पहले चाइल्ड क्लास का डिस्ट्रक्टर चलता है और चाइल्ड क्लास का डिस्ट्रक्टर अपनी कोडिंग चलाने के बाद पेरेंट क्लास के डिस्ट्रक्टर को कॉल कर लेता है। यहां ऐसा नहीं होता। क्या नहीं होता? अगर इनहेरिटेंस हो रहा है और दो क्लासेस हैं, ठीक है, मान लीजिए दो क्लासेस हैं Java में, ठीक है, एक क्लास है ए और एक क्लास है बी, और बी क्लास जो है वो सब क्लास है क्लास ए की, ये पेरेंट क्लास, ये चाइल्ड क्लास। अब जब बी क्लास का ऑब्जेक्ट रिलीज हो रहा होगा, गार्बेज कलेक्टर चलता है और बी क्लास के ऑब्जेक्ट को रिलीज करता है, तो उससे पहले बी क्लास के फाइनलाइज को कॉल कर देगा, तो इसका फाइनलाइज चल गया। तो फाइनलाइज फंक्शन इसका चलेगा, पर ए क्लास में अगर कोई फाइनलाइज फंक्शन होगा तो वो नहीं चलेगा, क्योंकि Java में ऐसा नहीं है कि आप फाइनलाइज को डिस्ट्रक्टर मान लें, ये डिस्ट्रक्टर नहीं है। सी प्लस प्लस में ऐसा था कि चाइल्ड क्लास का डिस्ट्रक्टर अगर चलेगा तो वो अपनी कोडिंग चलाने के बाद पेरेंट के डिस्ट्रक्टर को भी कॉल करेगा, पर यहाँ चेनिंग नहीं होती, यानी यहाँ का फाइनलाइज सिर्फ जब कॉल होगा तो खुद चलेगा, वो पेरेंट क्लास वाले फाइनलाइज को कॉल नहीं करेगा। तो यही बात यहां पर लिखी है, there is no calling statement to super class finalize method inside the finalize method of sub class. अगर आप चाहते हैं कि नहीं पेरेंट में जो फाइनलाइज है वो चल जाए, तो फिर जो बी क्लास के अंदर आपने फाइनलाइज फंक्शन बनाया है फाइनलाइज, ठीक है, तो आप इस फंक्शन के अंदर कोडिंग कर रहे हैं तो कहीं पर आप लिख रहे हैं पेरेंट क्लास यानी सुपर डॉट और फाइनलाइज। तो इससे क्या होगा, इससे ए क्लास वाला फाइनलाइज फंक्शन कॉल हो जाएगा। समझ में आई बात? तो आपको एक्सप्लिसिटली यानी आपको लिखकर फाइनलाइज पेरेंट वाला चलाना पड़ेगा।
अगर आप चाहते हैं कि फाइनलाइज को खुद कॉल करें, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, बिल्कुल कॉल कर सकते हैं। You can make finalize method to be executed forcefully. तो कैसे कैसे लिख सकते हैं आप? आप लिख सकते हैं run time dot get run time dot run finalization, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं run time dot run finalizer on exit true. लेकिन ये जो दूसरा वाला है ये अब डेप्रिशिएट हो गया, अब इसको यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। इसका ये कोई भरोसेमंद रिलायबल फंक्शन नहीं था इसलिए। और ये जो पहला वाला है ये भी हमको यूज़ नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका कुछ डिसएडवांटेज है। क्या डिसएडवांटेज है कि फाइनलाइज चलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। यानी ये फंक्शन हम कॉल कर रहे हैं तो ये फाइनलाइज को कॉल करने की पूरी कोशिश करेगा, पर चलेगा इस बात की कोई गारंटी नहीं है। तो इन ये बहुत रिलायबल फंक्शंस नहीं है। तो हम फाइनलाइज को इस तरीके से एक्सप्लिसिटली फोर्सफुली एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, लेकिन इसका कोई भरोसा नहीं है, इसलिए हम इन पर डिपेंड नहीं करते। तो हम तो ये मान के चलते हैं जब गार्बेज कलेक्टर चलेगा तो फाइनलाइज फंक्शन को कॉल करेगा, तब वो चल जाएगा। तो जो क्लीन अप ऑपरेशन हमको करने हैं वो हो जाएंगे। तो I hope आपको ये फाइनलाइज का जो कॉन्सेप्ट है ये समझ में आया होगा। फाइनलाइज सिर्फ एक फंक्शन है जो कि ऑब्जेक्ट क्लास में बना है, जिसको हम अपनी क्लास बनाते वक्त ओवरराइड करते हैं और इसमें वो कोड लिखते हैं जो क्लीन अप ऑपरेशन परफॉर्म करता है, कुछ क्लोजिंग ऑपरेशन परफॉर्म करता है हमारे ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में। ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय हो उसके पहले ये फाइनलाइज चलना तय है, क्योंकि गार्बेज कलेक्टर इस फाइनलाइज फंक्शन को कॉल कर लेगा। तो अगर आपको फाइनलाइज फंक्शन समझ में आया तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, और यदि आपको इस तरह के और वीडियोस देखने हैं तो आप इस चैनल को भी SUBSCRIBE करेंगे। यदि आपको मेरे बाकी के चैनल्स देखने हैं, उनके वीडियोस को देखना है, तो आप मेरी वेबसाइट को विजिट करिए w w w dot mysirg dot com। इस वेबसाइट पे आपको C, C plus plus, Java, P H P, MySQL, data structure, D B M S, इन सब के वीडियोस मिलेंगे, प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज के वीडियोस मिलेंगे, कैंपस प्रिपरेशन के वीडियोस मिलेंगे। तो आप इस वेबसाइट को ज़रूर विजिट करिए और इसमें आप, अगर आपको लगे कि ये बहुत यूज़फुल है, क्योंकि एक तो ये फ्री में है और हिंदी में है, तो अगर आपको यूज़फुल लगती है तो डेफिनेटली ये कई और लोगों को भी बहुत यूज़फुल लग सकती है। तो आप प्लीज़ इसको शेयर भी करिएगा, क्योंकि ये फ्री है, सभी लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो आप इसको जितना हो सके अपने फेसबुक वॉल पे, वेबसाइट को या वीडियो को शेयर करिए। Thank you.